हलो दोस्तो आर्बी एक्स व्लॉग्स में आप सभी का फिर से सौगत है तो फर्स्ट व्लॉग में आपको मैंने सल्वा से खड़कपूर तक का सबर और सेकेंड व्लॉग में काटफंडू तक पहुंचने के लिए पूरी जानकारी शेयर किया था दोस्तो अगर आपने दूसर व्लॉग नहीं देखे है तो उपर आई बटन में लिंक आ रहा होगा आप उसको क्लिक करके देख सकते हो दोस्तों तो इस व्लॉग में आप रक्सॉल से काटमंडू तक के सबर के बारे में देख पाएंगे दोस्तों तो हम रक्सॉल से निकल के बिरगन जा रहे हैं जैसे क कि मैंने बोला था आप कोई भी साधन से जा सकते हैं विर्गंज तक जैसे की ई रिक्षो आटो रिक्षो और टांगा लेकिन मैं टांगा ही प्रेफर करता हूं तो यही है दोस्तों इंडिया और नेपाल बॉर्डर वायरक्सॉल जो की बहुत शांदर है और हम नेपाल के अ वायरोड लेकिन हम बाइफ्लाइट जाने वाले हैं सिम्रा से क्योंकि इसी बहाने हम बुआ और फूफा से भी मिल लेते हैं दोस्तों जो की इसी मरा में ही रहते हैं तो हम पहुत चुके हैं दोस्तों सिम्रा में बुआ के घर में और दोस्तों उनसे मिलने के बाद दूसरे दिन हम निकल रहे हैं काटमंडू के लिए फर्स्ट फ्लाइट में जो की 7.30 एम में है और यह हम पहुचने वाले हैं सिम्रा एरपोर्ट तो दोस्तों हम पहुच चुके हैं करीबन 6.45 एम में तो यही है दोस्तों टोमिस्टिक फ्लाइट जो की काटमंडू 20 मिनिट में पहुचा देती है तो हम निकल चुके हैं काटमंडू के लिए झालाओ प्लाओ में गय school काटमंड़ nowhere लिए जोस्तों हाट sound भालाओ बाल करで में बाल Crवया छूके हैं कहालाओ और कर फे चुके हैं झाल में speaking कर दो कर दो कर दो ज वती रातभी दो कर दो कर दो कर दो कर दोके हैं जड़ाए व्यक्त। कर दो कर दोजए कर दोके दोThat कि अवे कैया उनीप तो दोस्तो हम लैंड करने वाले हैं त्रिभूबन इंटरनेशनल एरपोर्ट में और यह हम आ चुके हैं अपना लगेज लेने के लिए दोस्तों यहां पर एक बात है कि सारे डोमेस्टिक फ्लाइट्स के लगेज को एक ही जगह पर अनलोड होने के कारण आपको शायद परिशानी हो सकती है तो दोस्तों यह कार पार्किंग एरिया है और यहां से आप टैक्सी ले सकते हो तो हम जा रहे हैं दोस्तों बड़ा नीवल कंट पे और यह रहा एंट्रेंस एरपोर्ट का कर दोस्तों बड़ा एंट्रेंस एरिया है कर दोस्तों भाड़ आज का मौसम भी बहुत बढ़िया था दोस्तों और हम अपने घर पहुंचने ही वाले हैं तो दोस्तों हम अपने घर पहुंच चुके हैं और यह रहा दोस्तों बैप भी तो आशा करता हूँ दोस्तों आप सभी को ये व्लोग पसंद आया हो और बहुत कुछ नया सीखने को मिला हो अगर आपको पसंद आया हो तो जरूर लाइक शेर और सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों और आपका कुछ भी सेजिशन हो तो नीचे कमिट बॉक्स में जरूर जरूर शेयर की जरूर तो इसी तरह बने रही हैगा दोस्तों मिलते हैं अब ले व्लोग में दने वागता